दोस्तों, 31 अक्टूबर 2024 दिन गुरुवार दीपावली पर बना दिव्य और दुर्लभ महाशुभ संयोग, पांच राशियां होंगी करोड़पति। जी हां दोस्तों, महालक्ष्मी के आशीर्वाद से 31 अक्टूबर दीपावली के दिन बन रहा महाशुभ संयोग। महालक्ष्मी योग में 12 राशियों में से पांच राशि वालों की किस्मत चमकने वाली है। यह पांच राशि वाले इस दीपावली करोड़पति बनने वाले हैं। यह पांच राशि वाले मालामाल होने वाले हैं। स्वयं धन की देवी Mata Lakshmi इस दीपावली इन पांच राशि वालों के घर पधार रही है, जिससे इन पांच राशि वालों के जीवन के सभी दुख दर्द और कष्ट मिटने वाले हैं और इन पांच राशि वालों के जीवन में होंगी अपार खुशियां ही खुशियां। इससे इन पांच राशियों का जीवन बदल जाएगा। जी हां दोस्तों, ये खुशनसीब और भाग्यशाली राशियां कौन कौन सी है जो Mata Lakshmi की कृपा से 31 अक्टूबर 2024 दीपावली के दिन बन रहे महालक्ष्मी योग में करोड़पति बनने वाली है। यह पांच राशि वाले धन से मालामाल होने वाले हैं। इस वीडियो में हम आपको उन्हीं पांच भाग्यशाली राशियों के बारे में बताने वाले हैं, इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें। बिल्कुल भी इस वीडियो को आप मिस ना करें, क्योंकि यह दीपावली इन पांच राशि वालों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली है। दोस्तों, वीडियो शुरू करें। सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं, महालक्ष्मी के सच्चे भक्त इस वीडियो को एक लाइक अभी करें, कमेंट बॉक्स में जय महालक्ष्मी जरूर लिखें, जिससे महालक्ष्मी का आशीर्वाद आपको सीधे प्राप्त हो सके। साथ ही साथ चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को प्रेस करें और ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करें। दोस्तों, बता दें, दीपावली पर पूरा देश छोटे छोटे दीपों की रोशनी से जगमगा उठता है। हिंदू धर्म के प्रमुख त्योहारों में से एक दीपावली का पर्व देश भर में धूमधाम से मनाया जाता है। पंचांग के अनुसार प्रतिवर्ष कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि को दीपावली का पर्व मनाते हैं। इस दिन घरों को दीपक मोमबत्ती लरों से सजाने के साथ साथ गणेश लक्ष्मी की पूजा करने का विधान है। महालक्ष्मी के अलावा इस दिन कुबेर भगवान की पूजा करने से शुभ फलों की प्राप्ति होती है। इस साल दीपावली की तिथि को लेकर थोड़ा असंजी स्थिति बनी हुई है, क्योंकि इस साल अमावस्या तिथि दो दिन पड़ रही है। ऐसे में कई लोगों का मानना है कि दीपावली का पर्व 31 अक्टूबर को तो कई लोगों का 1 नवंबर को मनाना सही होगा। ऐसे में काशी सहित देश भर के प्रमुख ज्योतिष ने बताया है कि आखिर किस दिन दीपावली का पर्व मनाना शुभ हो सकता है।
वैदिक पंचांग के अनुसार हिंदू धर्म में किसी भी व्रत त्योहार का आरंभ उदया तिथि के साथ किया जाता है। उदया तिथि का विशेष महत्व है, लेकिन दीपावली की बात करें तो इस दिन पूजा प्रदोष काल में की जाती है। वहीं कई लोग उदया तिथि के हिसाब से एक नवंबर को दीपावली का पर्व मनाने की सोच रहे हैं। बता दें कि दीपावली पर लक्ष्मी पूजा हमें प्रदोष काल से लेकर मध्यरात्रि के बीच में की जाती है, इसलिए 31 अक्टूबर 2024 लक्ष्मी पूजा के लिए सटीक तिथि हो सकती है। दीपावली को लेकर ज्योतिषियों का मानना है कि कार्तिक महीने की अमावस्या प्रदोष काल से लेकर मध्य रात्रि तक ही लक्ष्मी पूजा करना सबसे ज्यादा शुभ माना जाता है, क्योंकि प्रदोष काल में लक्ष्मी जी का प्रादुर्भाव माना जाता है। ऐसी स्थिति में अमावस्या तिथि 31 अक्टूबर से आरंभ हो रही है, जो 1 नवंबर को शाम को समाप्त हो रही है। पंचांग के अनुसार कार्तिक मास की अमावस्या तिथि 1 नवंबर तक है, लेकिन दिवाली 31 अक्टूबर को मनाई जाएगी। बता दें कि अमावस्या तिथि 31 अक्टूबर को दोपहर तीन बजकर बारह मिनट से शुरू होकर 1 नवंबर को शाम पांच बजकर चौदह मिनट पर समाप्त होगी, जिसके बाद प्रतिपदा तिथि शुरू होगी। 1 नवंबर को निश्चित मुहूर्त प्राप्त नहीं हो रही है। ऐसे में दीपावली 31 अक्टूबर को मनाना शुभ होगा। दोस्तों, आपको बता दें, धनतेरस से भाई दूज तक करीब पांच दिनों तक चलने वाला दीपावली का त्योहार भारत और नेपाल समेत दुनिया के कई देशों में मनाया जाता है। दीपावली के दीप उत्सव भी कहा जाता है, क्योंकि दीपावली का त्योहार अंधकार पर प्रकाश की विजय को दर्शाता है। हिंदू धर्म के अलावा बौद्ध, जैन और सिख धर्म के अनुयायी भी दीपावली मनाते हैं। जैन धर्म में दीपावली को भगवान महावीर के मोक्ष दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस दिन घरों में Mata Lakshmi और Bhagwan Ganesh जी का पूजन किया जाता है और यह पर्व हर्ष, उल्लास और सुख समृद्धि का प्रतीक माना जाता है। दीपावली हर साल कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि को पड़ती है। जी हां दोस्तों, दीपावली का शुभ मुहूर्त बता दें। इस बार भारत में लक्ष्मी पूजा का सर्वश्रेष्ठ मुहूर्त प्रदोष काल वृषभ लगन और चौघड़िया के हिसाब से लक्ष्मी पूजन के लिए सबसे सर्वश्रेष्ठ मुहूर्त 31 अक्टूबर की शाम को छह बजकर पच्चीस मिनट से लेकर सात बजकर तेरह मिनट के बीच का समय का है। कुल मिलाकर 48 मिनट का यह मुहूर्त सर्वश्रेष्ठ रहेगा। आपको बता दें, इस दिवाली में मां लक्ष्मी के आशीर्वाद से महाशुभ संयोग, महालक्ष्मी योग, अमृत सिद्धि योग का निर्माण हो रहा है, जिससे इस बार की दीपावली का महत्व और अधिक बढ़ गया है। दीपावली पर महालक्ष्मी की पूजा का विशेष विधान है। इसी दिन संध्या और रात के समय शुभ मुहूर्त में महालक्ष्मी विघ्नहर्ता, Bhagwan Ganesh और Mata Saraswati की पूजा और आराधना की जाती है। पुराणों के अनुसार कार्तिक मास की अंधेरी रात में Mata Lakshmi स्वयं भूलोक पर आती है और हर घर में ही विचरण करती है।
इस दौरान जो घर हर प्रकार से स्वच्छ और प्रकाशित हो, वहां से अंश रूप में ठहर जाती है। इसलिए दीपावली पर साफ सफाई करके विधि विधान से पूजा करने से Mata Lakshmi की विशेष कृपा आपको प्राप्त होती है। लक्ष्मी पूजा के साथ साथ कुबेर पूजा भी की जाती है। पूजन के दौरान इन बातों को आपको ध्यान रखना चाहिए। दीपावली के दिन लक्ष्मी पूजन से पहले घर की साफ सफाई करें और पूरे घर को गंगा जल से शुद्ध करें। साथ ही घर के द्वार पर रंगोली और दिए जलाएं। पूजा स्थल पर एक चौकी रखें और लाल कपड़ा बिछाकर उस पर लक्ष्मी जी और गणेश जी की मूर्ति आप रखें। दीवार पर लक्ष्मी जी का चित्र लगाएं। चौकी के पास जल से भरा हुआ एक कलश रखें और Mata Lakshmi और Bhagwan Ganesh जी की मूर्ति पर आप तिलक लगाएं और दीपक जलाकर जल, मौली, चावल, फल, गुड़, हल्दी, अबीर, गुलाल आदि अर्पित करें और Mata Lakshmi जी की स्तुति करें। इसके साथ ही देवी सरस्वती माता का Bhagwan Vishnu और कुबेर देव जी की भी आप पूजा विधि विधान से करें, श्रद्धा भाव से करें। महालक्ष्मी पूजन उस दिन पूरे घर परिवार को एकत्रित होकर करना चाहिए। लक्ष्मी पूजन के बाद तिजोरी भाई खाते भी की भी पूजा करें। पूजन के बाद श्रद्धा अनुसार जरूरतमंद लोगों को मिठाई और दक्षिणा दें। इसे Mata Lakshmi प्रसन्न हो जाती है और आपके घर में धन के भंडार भरे रहते हैं। चलिए अब बात करते हैं उन खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों के बारे में जो कि महालक्ष्मी के आशीर्वाद से इस दिवाली बन रहे महालक्ष्मी योग, महाशुभ संयोग, अमृत सिद्ध योग में करोड़पति बनने वाले हैं। ये पांच राशि वाले धन से मालामाल होने वाले हैं और धन की देवी Mata Lakshmi इन पांच राशि वालों के घर इस दिवाली पधार रही है, जिससे इन पांच राशि वालों को करोड़पति बनने से कोई नहीं रोक सकता। यह पांच राशि वाले धन से मालामाल होने वाले हैं। जी हां दोस्तों, जिन खुशनसीब और भाग्यशाली पांच राशियों के बारे में हम बात कर रहे हैं, उन पांच खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों में जो पहली राशि आती है वह है कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों को बता दें, धन की देवी Mata Lakshmi आपके ऊपर इस दिवाली सबसे अधिक मेहरबान रहने वाली है। आपके ऊपर लगातार Mata Lakshmi की विशेष कृपा दृष्टि बनी रहेगी, जिसकी वजह से ही आप जो भी कार्य करेंगे उसमें आपको सफलता प्राप्त होगी। साथ ही साथ जो कार्य काफी सालों से रुके हुए थे वे भी अब सफलतापूर्वक पूर्ण हो जाएंगे। अगर आपने किसी को पैसा उधार दिया है तो वह पैसा भी आपको वापस मिलने की पूरी संभावना बनी हुई है। साथ ही साथ आप अपने सभी कर्ज से मुक्ति पाने में भी कामयाब रहेंगे। आपके द्वारा की गई कोशिशें सफल होंगी। समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा। Mata Lakshmi की कृपा से आपके आर्थिक स्थिति कुंभ राशि वालों मजबूत बनेगी। समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा। Mata Lakshmi की कृपा से आपके आर्थिक स्थिति कुंभ राशि वालों मजबूत बनेगी।
व्यापार में आपको अचानक धन लाभ होगा और घर परिवार में सुख शांति का वातावरण बना रहेगा। कुंभ राशि वालों, आपके ऊपर Mata Lakshmi की कृपा बनी रहेगी। साथ ही साथ यदि आप कोई नया वाहन या मकान खरीदने को लेकर योजना बना रहे हैं तो यह योजना सफल होगी। आप नया वाहन या मकान खरीद सकते हैं, इससे प्रबल योग बन रहे हैं। कुंभ राशि वालों, कहना गलत नहीं होगा, Mata Lakshmi की कृपा से इस दिवाली आपको चारों तरफ से धन लाभ प्राप्ति के अनेक योग बन रहे हैं। जबरदस्त धन प्राप्ति के संकेत इस दिवाली आपके लिए बनते हुए नजर आ रहे हैं। आपको चारों तरफ से धन लाभ होगा, घर परिवार में खुशियों का माहौल रहेगा। महालक्ष्मी की कृपा कुंभ राशि वालों इस दिवाली आपके ऊपर विशेष रूप से पड़ रही है। इस समय का भरपूर लाभ उठाएं, समय को अपने हाथ से ना जाने दें। जी हां दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि है वह है तुला राशि। तुला राशि वालों को बता दें, धन की देवी Mata Lakshmi इस दिवाली आपके ऊपर बेहद प्रसन्न है। आपके ऊपर अपनी अपार कृपा दृष्टि बरसाने वाली है, जिसकी वजह से ही तुला राशि वालों आपके जीवन में आने वाली धन संबंधित सभी परेशानियां दूर हो जाएंगी। आप अपने कार्य क्षेत्र में अपार सफलता प्राप्त करेंगे। चारों तरफ से आपको धन प्राप्ति के अनेकों अवसर प्राप्त होंगे। Mata Lakshmi की कृपा से ही धन कमाने के मार्ग में आने वाली सभी बाधाएं अब दूर होंगी। आप अपने कार्य क्षेत्र में तेजी से आगे बढ़ेंगे। आपने अपने जीवन में सोचा भी नहीं होगा इतना आपको इस समय धन लाभ होने वाला है। आपके जीवन में चारों तरफ से पैसों का आगमन होगा। आय के नए स्रोत आपको प्राप्त होंगे। नौकरी पेशा वाले व्यक्तियों की आय में वृद्धि होने के साथ साथ पदोन्नति होने के भी पूरी संभावना है। Mata Lakshmi की कृपा तुला राशि वालों इस दिवाली आपके ऊपर विशेष रूप से पड़ रही है। व्यापार के क्षेत्र में अचानक आपको लाभ होगा। धन लाभ के जबरदस्त योग बन रहे हैं। गृहस्थ जीवन में सुख शांति रहेगी। Mata Lakshmi की विशेष कृपा इस दिवाली तुला राशि वालों आपके ऊपर पड़ रही है, जिससे आपके जीवन में होंगे अब अपार खुशियां ही खुशियां। साथ ही साथ यदि आप कोई व्यापार शुरू करने को लेकर योजना बना रहे हैं तो यह योजना आपकी अवश्य सफल होगी। व्यापार में आपको सफलता प्राप्त होगी, कहना गलत नहीं होगा। इस समय जिस भी कार्य में आप हाथ डालेंगे वे कार्य सफल होंगे, क्योंकि इस दिवाली समय पूर्ण रूप से आपके पक्ष में है। तुला राशि वालों Mata Lakshmi की कृपा से इस समय का भरपूर लाभ उठाएं और समय को अपने हाथ से ना जाने दें। दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली खुशनसीब और भाग्यशाली राशि आती है वो है मीन राशि वालों को बता दें कि इस बार महालक्ष्मी के आशीर्वाद से दिवाली के दिन बन रहे महाशुभ संयोग महालक्ष्मी योग में मीन राशि वालों की किस्मत चमक जाएगी। इनके घर खुशी का माहौल रहेगा और Mata Lakshmi की कृपा दृष्टि इन पर लगातार बनी रहेगी, जिससे आपके घर परिवार की हर प्रकार की समस्याएं दूर होंगी।
Mata Lakshmi की कृपा से आपको चारों तरफ से धन लाभ होगा। व्यापारियों को धन लाभ के योग बन रहे हैं और धार्मिक कार्य आपके घर परिवार में ही संपन्न हो सकते हैं। नए कार्य को करने के लिए यह समय आपके लिए अनुकूल है। जो भी आप नए कार्य का शुभारंभ करेंगे उसमें आपको निश्चित तौर पर सफलता मिलेगी। दिवाली में बन रहे महालक्ष्मी योग में आपकी किस्मत चमकने वाली है। Mata Lakshmi की कृपा से आप लोगों को कर्ज से भी मुक्ति मिल जाएगी। अगर आपका कोई कर्ज चल रहा है तो उससे आपको छुटकारा मिल जाएगा। आकस्मिक धन लाभ के जबरदस्त राजयोग इस दिवाली मीन राशि वालों के ऊपर बन रहे हैं। Mata Lakshmi की कृपा से आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। मीन राशि वालों को हर कार्य में सफलता मिलेगी और नौकरी में प्रमोशन से धन लाभ भी हो सकता है। कहना गलत नहीं होगा कि यह दिवाली Mata Lakshmi के आशीर्वाद से आपके लिए अत्यंत लाभकारी और भाग्यशाली साबित होने वाली है। चारों तरफ से आपको लाभ ही लाभ मिलने वाला है। दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली खुशनसीब और भाग्यशाली राशि आती है वह है मेष राशि। मेष राशि वालों को बता दें, इस बार महालक्ष्मी के आशीर्वाद से दिवाली के दिन बन रहे महाशुभ संयोग महालक्ष्मी योग में मेष राशि वालों की किस्मत चमक जाएगी। इनके घर खुशी का माहौल रहेगा। मेष राशि वालों की किस्मत चमक जाएगी, इनके घर खुशी का माहौल रहेगा। महालक्ष्मी की कृपा दृष्टि इनके घर लगातार बनी रहेगी, जिससे आपके घर परिवार की हर प्रकार की समस्याएं दूर होंगी। मां लक्ष्मी की कृपा से आपको चारों तरफ से धन लाभ होगा। व्यापारी लोगों को धन लाभ के योग बन रहे हैं। धार्मिक कार्य आपके घर परिवार में ही संपन्न हो सकते हैं। नए कार्य को करने के लिए यह समय आपके लिए अनुकूल है। जो भी आप नए कार्य का शुभारंभ करेंगे उसमें आपको निश्चित तौर पर सफलता मिलेगी। दिवाली में बन रहे महालक्ष्मी योग में आपकी किस्मत चमकने वाली है। महालक्ष्मी की कृपा से आप लोगों को कर्ज से भी मुक्ति मिल जाएगी। मेष राशि वालों, आपका कोई कर्ज अगर चल रहा है उस कर्ज से भी आपको छुटकारा मिल जाएगा। आकस्मिक धन लाभ के जबरदस्त राजयोग इन राशि वालों के ऊपर इस दिवाली बन रहे हैं। मां लक्ष्मी की कृपा से आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। मेष राशि वालों को हर कार्य में सफलता मिलेगी। साथ ही साथ नौकरी में प्रमोशन से धन लाभ हो सकता है। कहना गलत नहीं होगा, यह दिवाली मां लक्ष्मी के आशीर्वाद से आपके लिए अत्यंत लाभकारी और बहुत ही भाग्यशाली साबित होने वाली है। चारों तरफ से आपको लाभ ही लाभ मिलने वाला है। दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली खुशनसीब और भाग्यशाली राशि आती है वह है सिंह राशि वालों को बता दें कि इस बार महालक्ष्मी के आशीर्वाद से दिवाली के दिन बन रहे महाशुभ संयोग महालक्ष्मी योग में सिंह राशि वालों की किस्मत चमक जाएगी। इनके घर खुशी का माहौल रहेगा और मां लक्ष्मी की कृपा दृष्टि इन पर लगातार बनी रहेगी, जिससे आपके घर परिवार की हर प्रकार की समस्याएं दूर होंगी।
मां लक्ष्मी की कृपा से आपको चारों तरफ से धन लाभ होगा। व्यापारियों के लिए धन लाभ के योग बन रहे हैं और धार्मिक कार्य आपके घर परिवार में ही संपन्न हो सकते हैं। नए कार्य को करने के लिए यह समय आपके लिए अनुकूल है। जो भी आप नए कार्य का शुभारंभ करेंगे उसमें आपको निश्चित तौर पर सफलता मिलेगी। दिवाली में बन रहे महालक्ष्मी योग में आपकी किस्मत चमकने वाली है। मां लक्ष्मी की कृपा से आप लोगों को कर्ज से भी मुक्ति मिल जाएगी। अगर आपका कोई कर्ज चल रहा है तो उससे आपको छुटकारा मिल जाएगा। आकस्मिक धन लाभ के जबरदस्त राजयोग इस दिवाली सिंह राशि वालों के ऊपर बन रहे हैं। मां लक्ष्मी की कृपा से आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। सिंह राशि वालों को हर कार्य में सफलता मिलेगी और नौकरी में प्रमोशन से धन लाभ भी हो सकता है। कहना गलत नहीं होगा कि यह दिवाली मां लक्ष्मी के आशीर्वाद से आपके लिए अत्यंत लाभकारी और भाग्यशाली साबित होने वाली है। चारों तरफ से आपको लाभ ही लाभ मिलने वाला है। इस समय का भरपूर लाभ उठाएं और समय को अपने हाथ से न जाने दें। जी हां दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि आती है वो राशि है कन्या राशि। कन्या राशि वालों को बता दें, Mata Lakshmi की जबरदस्त कृपा आपके ऊपर इस दिवाली पड़ रही है, जिससे आपके जीवन में अब खुशियों की बाहर आने वाली है। कन्या राशि वालों आपको बता दें, इस दिवाली Mata Lakshmi की कृपा से आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे। Mata Lakshmi की कृपा से व्यापार के क्षेत्र में किए गए कार्य अधिकतर सफल रहेंगे। साथ ही साथ नौकरी की दिशा में चल रहा प्रयास जल्दी ही सफल हो जाएगा। Mata Lakshmi की कृपा से व्यापारी वर्ग के लोगों को काफी धन लाभ प्राप्ति के संकेत नजर आ रहे हैं। साथ ही साथ जीवन साथी की तरफ से कोई खुशखबरी आपको मिल सकती है। महालक्ष्मी की कृपा से कन्या राशि वाले आपको नौकरी प्राप्ति के भी योग्य बन रहे हैं। यदि आप नौकरी करते हैं तो नौकरी में पदोन्नति के साथ साथ वेतन वृद्धि के भी योग बनेंगे। साथ ही साथ आप इस समय कोई नया वाहन या मकान भी खरीद सकते हैं, इसके भी प्रबल योग बन रहे हैं। साथ ही साथ कन्या राशि वालों सामाजिक क्षेत्र में आपको सफलता प्राप्त होगी। यदि आप नौकरी करते हैं तो नौकरी में पदोन्नति के साथ साथ वेतन वृद्धि के भी योग रहेंगे। साथ ही साथ आप इस समय कोई नया वाहन या मकान भी खरीद सकते हैं, इसके भी प्रबल योग बन रहे रहे हैं। साथ ही साथ कन्या राशि वालों सामाजिक क्षेत्र में आपको सफलता प्राप्त होगी। कन्या राशि वालों आपको चारों तरफ से अब इस दिवाली लाभ ही लाभ मिलने वाला है। जो व्यक्ति विद्यार्थी हैं उन्हें शिक्षा के क्षेत्र में सफलता प्राप्त होगी।
संभावना बन रही है। आपके द्वारा किए गए सभी प्रयास बहुत ही आसानी से सफल हो जाएंगे। आप बड़ी से बड़ी मुश्किलों का समाधान निकालें। कन्या राशि वालों, आपके घर परिवार में खुशियों का माहौल रहेगा। इस दिवाली धन की देवी Mata Lakshmi दोनों हाथों से यानी कि बरसात करने वाली है। धन प्राप्ति के अनेकों योग कन्या राशि वालों आपके लिए बन रहे हैं। यह दिवाली आपके जीवन में चार चांद लगाने वाली है। आप दिन दुगुनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे। इस समय का भरपूर लाभ उठाएं। समय को अपने हाथ से ना जाने दें। जी हां दोस्तों, मां लक्ष्मी का आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो। आप सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय मां लक्ष्मी अवश्य लिखें। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।